Hello guys, so I welcome all of you to the our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे bteup के ऑड सेमेस्टर एग्जामिनेशन के बारे में कि आप सभी का संशोधित शेड्यूल कब आएगा और पुराना शेड्यूल कब जाएगा, और साथ ही साथ क्या आप सभी का एग्जामिनेशन सात जनवरी से होगा। जितनी सारी कन्फ्यूजन है आज की इस वीडियो में दूर हो जाएगा। साथ ही साथ चार तारीख पहला महीने यानी दो हज़ार तेईस आज की ही डेट में अभी करीबन दस मिनट पहले या बीस मिनट पहले जब आप वीडियो देख रहे हो बारह बजकर इकतीस मिनट पर अपडेट आया है जावेद सर का। उस अपडेट के साथ आप सभी को सूचित करना चाहता हूं कि आप सभी का जो bteup का ऑड सेमेस्टर शेड्यूल है वो कब चेंज होगा और नया शेड्यूल कब आएगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो चलिए अपने इंटरफेस पर चलते हैं। क्या लिखा है कि पॉलिटेक्निक विषम सेमेस्टर की परीक्षा सात जनवरी से, ठीक है, जो bteup की वेबसाइट से ये नोटिफिकेशन आज शाम या कल तक हटेगा, इसे चार या पाँच दिन बाद संशोधित शेड्यूल आएगा। तो आप छात्र पढ़ाई में जुट जाएं। मतलब जो सात जनवरी से एग्जामिनेशन है वो होना है वो नहीं होगा, पता चल पाया आप सभी को इस अपडेट के माध्यम से। ये अपडेट जो आई है वो बारह बजकर इकतीस मिनट चार सेकंड पर आई है जनवरी तेईस को, ठीक है, जावेद सर के द्वारा। ये भी आप सभी को पता चल पाया। मतलब चार से पाँच दिन बाद आपका संशोधित शेड्यूल आएगा और जो एग्जामिनेशन की अप्रॉक्स डेट होगी वो लगभग आप सभी की सत्ताईस जनवरी या अट्ठाईस जनवरी होगी। तो पढ़ाई में अभी आप सभी जुट जाओ और जितने भी पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि अभी भी अगर पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर के महत्वपूर्ण प्रश्न के नोट्स को नहीं परचेज किए हैं तो परचेज कर लो। आप सभी के पास अभी भी अंतिम मौका है कि बैक वगैरह से आप पूरी तरीके से बच सकते हो। हिंदी में फिजिक्स, केमिस्ट्री, कम्युनिकेशन स्किल की पूरी नोट्स, ईडी की वीडियोस, सारे सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी को इससे सस्ता फ्री ऑफ कॉस्ट समझ लो, कुछ नहीं प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप सभी इस नंबर पे कॉल करके ज्वाइन हो सकते हो। फिलहाल आप सभी को जो आज की अपडेट थी मैंने आप सभी को प्रोवाइड कर दी। और जिन स्टूडेंट्स को दिमाग में चल रहा है कि उनका एडमिट कार्ड जो है वो आ चुका है, उनका एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जा चुका है, तो ये सब प्रोसेस अभी कुछ नहीं हुआ है। अभी संशोधित शेड्यूल भी नहीं हटा है। अब संशोधित शेड्यूल जो आएगा वो उसके बाद आप सभी का एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जाएगा, उसके बाद आप सभी के प्रैक्टिकल होंगे, फिर एग्जाम होगा। और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपका एग्जाम सत्ताईस जनवरी को हो, आपका एग्जामिनेशन फरवरी में भी जा सकता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि अभी तक bteup इस चीज़ पर चुप है। तो इससे पता चलता है कि एग्जामिनेशन शेड्यूल घोषित करने के कम से कम पच्चीस दिन बाद ही आपका एग्जाम होता है। तो अगर दस तारीख को भी घोषित करता है तो इससे पता चलता है कि आप सभी का एग्जामिनेशन फरवरी में भी जा सकता है। तो फिलहाल जैसा होगा मैं आप सभी को सबसे पहले अपडेट देता रहूँगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, tata, love you all.